17 सितंबर को देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का जन्म दिन है हर देशवासी अपनी अपनी तरह से PM मोधी के बड़े को सलिब्रेट करेगा राजनेता से लेकर आम इंसान तक PM मोधी को लेकर लोगों की अलग सोच है लेकिन कुछ खास लोग PM मोधी के बारे में बातें करें तो वे बातें भी खास हो जाती हैं जी हाँ यहाँ बात हो रही है हिंदी सिनेमा के सहनसा आमिताब बच्चन और PM मोधी के रिस्ते की जिसमें कितनी घनिष्टता है वो तो इनके करीबी जाने लेकिन एक बात जो लोगों के सामने दिखती है वो ये की दोनों के दिलों में एक दूसरे के प्रतिकाफी इज्जत और सम्मान है बीते साल मोधी के जनम दिन पर अमिताब ने ट्विटर पर मोधी के व्योहार की तारीफ करते हुए साल 2009 के उस किस्ते को बया किया था जब वो पहली बार पीम मोधी से मिले थे दोनों लोगों की मुलाकात गुजरात में हुई थी जहां अमिताब अपने फिल्म पाक और टैक्स फ्री करयानी के लिए मोधी से मिलने गए थे अमिताब ने लिखा कि CM Office बेहदी साधारन था और उससे भी सिंपल था वो कमरा जहां मोधी बैठते थे इसके बाद जब सुटिंग के लिए पहली बार गुजरात पहुँचा तो आपका ही फोन सबसे पहले आया आपने मुझसे कहा कि किसी चीज की जरूत होगी तो मुझे फोन कीजिएगा गुजरात में आपका स्वागत है बाहर गर्मी बहुत है इसलिए पानी पीते रहिएगा मैंने जब आप में आपको धन्यवाद कहा और एक अग्रह किया कि सूटिंग के दोरान किसी भी राजनेतिक वेक्ति को मुझसे मिलने ना दिया जाए आपने इसके बाद फोन रख दिया और मैं सूटिंग में वेस्ट हो गया मैंने करीब एक मेहने वहाँ सूट किया लेकिन इस दोरान किसी भी राजनेता से मेरी मुलाकात नहीं हुई इसके साथ ही अमिताब का कहना है कि मोदी नर्म दिल के मालिक हैं और इसी वज़े से जब वो पीम बने तो मुझे बिल्कुल अच्रज नहीं हुआ जबकि पीम मोदी ने एक टीवी कारकरम में कहा था कि अमिताब ने गुजरात के प्रिचार के लिए एक भी पैसा नहीं लिया था